SD Sarkari Yojana यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा कामना करता हूं आप सभी ठीक होंगे, बेहतर होंगे। प्रधानमंत्री जन धन योजना 2024, जन धन खाता है तो आपको 10 बड़े बड़े फायदे, प्लस में 2 लाख रुपए, प्लस में 10,000 रुपए, प्लस में 3,000 रुपए हर महीने मिलेगा। अगर जन धन खाता नहीं है तो आप किस तरह अपना जन धन खाता खुलवा सकते हैं वो भी हम आपको बताएंगे। साथियों, जब ये jan dhan yojana आई थी, माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसको लॉन्च किया था, तो उस समय 2014 के अंदर बड़ा वो चला था, 15 लाख डालूंगा 15 लाख आएंगे, काला धन स्विट्जरलैंड से आएगा, काला धन स्विस से आएगा, वहां से आएगा, यहां से आएगा। तो इसलिए लोगों ने बड़ी भारी संख्या में इसका jan dhan yojana के खाते खुलवाने का काम किया था, लेकिन आज तक किसी का एक पैसा इसमें नहीं आया। तो माननीय प्रधानमंत्री जी, भारत सरकार, केंद्र सरकार ने इस jan dhan yojana पर 10 बड़े बड़े फायदे आप सभी को दे दिए। 8 योजनाएं इस jan dhan yojana खाते के साथ अटैच कर दी और आगे इसमें लिख दिया गया कि भविष्य में हमें जब भी कोई सीधा पैसा आपके खाते में डालना होगा तो हम प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत खुले हुए खातों में हम पैसा डालेंगे। ठीक है साथियों, पूरा विस्तार पूर्वक संवाद चर्चा आपसे करेंगे। SD Sarkari Yojana चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। SD Sarkari Yojana यूट्यूब चैनल पर भारत के अंदर मोदी सरकार छोटी बड़ी योजनाओं, भारत के अंदर मोदी सरकार छोटा बड़ा आदेश हो, नए नियम हो, योजनाओं में बदलाव हो, या कुछ भी ऐसा भारत के अंदर मोदी सरकार का है जिसका लेना देना आपसे है, सटीक विश्वसनीय देने का काम करता हूं। अगर आप मेरे साथ जुड़ा है तो आप ये नहीं कह सकते मुझे पता नहीं चला योजना कब आई कब चली गई, या आदेश कब आए कब चले गए, इस योजना में बदलाव कब हुआ और कब चला गया, इस योजना का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है, पीएम किसान सम्मान निधि, आयुष्मान कार्ड हो, बीपीएल राशन कार्ड हो, राशन हो, पैन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, एटीएम कार्ड हो, बैंक हो, लोन हो, पीएम आवास योजना, पीएम उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री का कोई भी योजना या प्रधानमंत्री का कोई सी भी योजना का पैसा जारी करे या कोई लिस्ट जारी करे, सब कुछ मिलेगा, सटीक मिलेगा, विश्वसनीय मिलेगा। हाथ जोड़कर एक बार फिर चैनल सब्सक्राइब का अपील करते हैं। ये एक नंबर है जो हमें मोटिवेट करता है, अधिक हौसला, हिम्मत, ताकत और प्रेरणा देने का काम हमको करता है। साथियों, अब सीधा मुद्दे पर चलते हैं। ये आप देख पा रहे हैं केंद्रीय मंत्री अट्टा अरुण जेटली साहब उस समय जिंदा थे, उनके साथ माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने जो है अगस्त में प्रधानमंत्री जन धन योजना, ये तस्वीर उस समय की तस्वीर है जब प्रधानमंत्री जन धन योजना का जो है शुभारंभ किया गया और इसके तहत खाते खुलवाए गए। साथियों, इसका बड़ा बड़ा बहुत बड़ा जो है प्रोग्राम माननीय प्राइम मिनिस्टर साहब ने उस समय पूरे देश के अंदर बहुत ज्यादा इसका हो हल्ला शोर शराबा वो करने का काम किया और देश की जनता को भी यह था कि भाई इसमें पैसा डलेगा, किस डलेगा, किस डलेगा। साथियों, इसलिए इसमें जो है तो करोड़ों करोड़ों लोगों ने प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत खाते खुलवाए। भाई पहले इसके लाभ मैं बता देता हूं। प्रधानमंत्री जन धन योजना का जो खाता होता है, सबसे बड़ा लाभ इसका जीरो अकाउंट बैलेंस होता है। साथियों, अगर आप जो है एचडीएफसी बैंक में खाता खुलवाओ तो पांच हजार रुपए का लिमिट उनका होता है। वो कहता है कि अगर पांच हजार से कम आपका पैसा हुआ तो हम पेनल्टी लगाएंगे। अगर आप एसबीआई में खाता खुलवाओ, एसबीआई वाले कहते हैं पांच सौ रुपए का हमारा लिमिट होता है, पांच सौ से कम हुआ तो हमने आपका जो है पैसा काटेंगे। वहीं आईडीएफसी बैंक में आप खाता खुलवाओ तो वो कहते हैं कि हम तो दो हजार रुपए हमारा वो है, वो अगर आपके खाते में दो हजार रुपए से नीचे पैसा गया तो हम आपका पैसा काटेंगे।
जबकि जो प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत आपका खाता खुलता है, प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत आपका जो खाता खुलता है, चाहे आप एचडीएफसी में खुलवाओ, चाहे आप एसबीआई में खुलवाओ, चाहे आप आईडीएफसी, चाहे एक्सिस बैंक, चाहे हिंदुस्तान की किसी भी बैंक में खुलवाओ, वो जीरो बैलेंस से खुलता है। और इसमें बैलेंस मेंटेन की कोई समय सीमा या शर्त नहीं होती। अगर आपका बैलेंस जीरो भी रहेगा ना तो आपका पेनल्टी लगेगा, आपका माइनस में जाएगा और ना ही आपका खाता बंद किया जाएगा। प्रधानमंत्री जन धन योजना की सबसे बड़ी जो विशेषता है वो ये विशेषता है। इसके बाद, इसके बाद जब भी भारत सरकार कोई मदद आपको देगी, प्रधानमंत्री जन धन योजना के खाते में ही आपको पैसा डालेगी। जब भी भारत सरकार को पैसा डालना होगा भाई, इसमें फिर क्या किया सरकार ने, इसमें सरकार ने जो है एक लाख रुपए और तीस हजार का अलग अलग जो है सरकार ने एक कवर एक जो वो दे दिया कि जनधन वालों को हम जो है ये सुविधा देने जा रहे हैं। आठ योजनाओं का लाभ यहां दे दिया। और सबसे बड़ा मास्टर स्ट्रोक जो मोदी सरकार ने खेला, मास्टर स्ट्रोक, मास्टर स्ट्रोक जो मोदी सरकार ने इस खाते पर खेला, क्योंकि जनता विपक्ष जो है बड़ा वो, वो करने लग गया था कि पैसा नहीं आए, पैसा नहीं आए, भाई बहनों पंद्रह लाख, पंद्रह लाख, पंद्रह लाख। तो मोदी जी ने कहा कि भाई जिसका भी प्रधानमंत्री जन धन योजना का खाता खुला हुआ है उसको हम दस हजार रुपए बिना किसी गारंटी के उधार के तौर पर हम देंगे। उधार के तौर पर हम पैसा जो है आपको देंगे, आपको कोई ब्याज कुछ नहीं भाई। तो प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत जो आपका खाता खुला हुआ है, चाहे आपका किसी भी बैंक में, आप चाहो तो दस हजार रुपए भी उधार उससे ले सकते हो। भारत सरकार आपको इस खाते पर दस हजार रुपए उधार देने का काम करती है, वरना कोई बैंक आपको उधार नहीं देता। उधार देता तो लोन के तौर पर देता है, जिसमें आपसे लोन लिया जाता है। दस हजार जरूरत पड़ने पर जनधन खाते से आप दस हजार रुपए ले सकेंगे भाई। ये जो है बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक उस समय मोदी सरकार ने इसका खोला था। ओवरड्राफ्ट सुविधा, ओवरड्राफ्ट मोदी इस जो है पूरा का पूरा करोड़ों देशवासियों को यह घोषणा की थी। मोदी ने कहा था दस हजार रुपए के जो है ओवरड्राफ्ट किया। ये पूरे भारत के अंदर लगभग पचास हजार करोड़, पचास, पचास करोड़ खाते प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत खुले हुए हैं भाई। ओवरड्राफ्ट मतलब उधार के तौर पर आप इससे पैसे ले सकते हैं, ठीक है साथियों। इसमें जो है सरकार ने इसके अंदर जो है खाता नहीं तो नया खाता खुलवाने का भी अपील भारत सरकार ने इसमें किया था कि भाई अगर आपका खाता नहीं है तो आप नया खाता खुलवा सकते हैं। साथियों इसका जो है किन योजनाओं का लाभ जो है आपको प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत मिलता है। सरकार की जितनी भी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर वाली स्कीम है, डायरेक्ट डीबीटी का मतलब होता है सीधा पैसा आपके खाते में डालना। साथियों इसमें प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना को जोड़ा गया, जिसके तहत आपको दो लाख रुपया दिया जाता है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना को जोड़ा गया, जिसके तहत आपको दो लाख एक लाख रुपए दिया जाता है। अटल पेंशन योजना को जोड़ा गया, जिसमें आपको तीन हजार रुपए से पांच हजार रुपए सालाना प्रत्येक महीने, हर महीने साठ साल आपकी उम्र होते ही, jan dhan yojana खाते वाले की उम्र साठ साल होते ही आपका जो है तीन हजार से पांच हजार रुपए हर महीने आपके खाते में डालने का काम किया जाता है। इसके अंदर मुद्रा योजना जोड़ा गया, यानी मुद्रा योजना का मतलब है आप पांच दस लाख रुपए तक का, आप दस लाख रुपए तक का लोन भारत सरकार मोदी सरकार से घर बैठे तुरंत पा सकते हो। मुद्रा योजना जो है आपको दस लाख रुपए तक लोन देना काम मोदी सरकार करता है, ठीक है साथियों। इसके तहत अन्य अन्य योजनाओं को दौड़ने का काम किया। सारी ऐसी योजनाएं जोड़ दी जिसमें डायरेक्ट आपका पैसा आपके खातों में डलता है। भाई अगर किसी योजना का वो कर रहे हो आप और आपने जनधन वाला खाता लगा दिया तो कोई माई का लाल आपका पैसा आने से नहीं रोक सकता और आपकी कोई वेरिफिकेशन कुछ नहीं होता। सीधा जो है jan dhan yojana का बड़ा वो किया गया। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना को मैं समझा देता हूं आपको। भाई ये दो दो योजना है। एक योजना में तो आपकी जो दुर्घटना में मृत्यु होने पर पैसा है, जबकि एक योजना में यह आपकी मौत चाहे कैसे भी आ जाए, आपकी मृत्यु चाहे कैसे भी आ जाए, आपका जो है आपको ये पैसा मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन इसके लिए कुछ प्रीमियम जाता है और वो जो jan dhan yojana वाला खाता होता है उनका जब खोला जाता है उसी समय इसमें जो है प्रीमियम ले लिया जाता है, ठीक है। एक में 330 सालाना जाता है, यानी एक रुपये डेली से भी कम जाता है, और एक में मात्र मात्र जो है अब तो वो चालीस रुपए करीब करीब पहुंचा दिया, पहले तो जो है कम पैसा था, सालाना चालीस, जो महीने में चालीस रुपए, ठीक है। तो भाई सालाना चालीस, सॉरी, तो भाई ये जो है ये एक एक रुपए का आप, आप कटेगा, फिर आपको लाभ तीन लाख रुपए का अलग मिलेगा साथियों, और तीन हजार रुपए जो है अलग आपको तीन हजार पांच हजार रुपए हर महीने साठ साल आपकी उम्र होते ही प्रधानमंत्री jan dhan yojana वाले खातों को मिलेगा, ठीक है। साथियों इस योजना से जुड़ी विशेष और दस बड़े बड़े फायदे मैं बता देता हूं, मुख्यतः मुख्यतः दस ये बड़े बड़े फायदे और मैं बता देता हूं भाई आपको, ठीक है। साथियों चैनल सब्सक्राइब का हाथ जोड़कर अपील करते हैं, एक नंबर जो हमें मोटिवेट करता है। जमा राशि पर भारत सरकार, मोदी सरकार का कहना है कि आप इसमें अगर पैसा जमा करते हो तो हम सर्वाधिक ब्याज आपको इस jan dhan yojana खाते वालों को देंगे, सर्वाधिक ब्याज, सर्वाधिक रिटर्न आपको दिया जाएगा, ठीक है। एक लाख का दुर्घटना बीमा कवर है इसका जो है मोदी सरकार कहती है कि jan dhan yojana का खाता आपका खुला हुआ है और आपकी दुर्घटना में मौत हो जाती है, दुर्घटना में आप दिव्यांग हो जाते हो, अपंग हो जाते हो, दुर्घटना आपके साथ घटित हो जाती है, तो हम आपको एक लाख रुपया देंगे, ठीक है। कोई न्यूनतम शेष राशि अपेक्षित नहीं है, ये भारत सरकार का है ऑफिशियल, कभी आप यूं ही समझ रहे हो भाई। न्यूनतम यानी आप मिनिमम कोई लिमिट नहीं है, आप कितना ही पैसा जीरो रुपये रखो तब भी आपका खाता चल रहेगा। प्रधानमंत्री jan dhan yojana के अंतर्गत तीस हजार का जीवन बीमा लाभार्थी को उसकी मृत्यु पर सामान्य शर्तों की प्रतिपूर्ति देय होगा, यानी प्रधानमंत्री एक इससे अलग है भाई, पीएम जे जे बी वाई और पीएम एस बी वाई से अलग ये वो है, एक बीमा है, इसमें जीवन बीमा। इन्होंने कहा है कि भाई तीस हजार रुपये प्रधानमंत्री jan dhan yojana के तहत जिसका भी मृत्यु होता है उसको तीस हजार रुपये हम जो देंगे, सामान्य डिटेल उसको बनी होगी। भारत भर में धन का आसानी से अंतरण होगा, यानी ऑल ओवर इंडिया आप कहीं भी पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं। ऑनलाइन जो इस खाते का ऑनलाइन प्रयोग कर सकते हो, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे चला सकते हो। सरकारी योजना के लाभार्थियों के इन खाते से लाभ अंतरण प्राप्त होगा, यानी अगर आपने इस खाते को लगा दिया तो आपका कोई माई का लाल नहीं रोकेगा। भारत सरकार कहती है हम कोई जांच नहीं करेंगे, सीधा खाते में पैसा डालेंगे। छह महीने तक इन खातों के संतोषजनक परिचालन के पश्चात ओवरड्राफ्ट की सुविधा दी जाएगी, यानी आपने छह महीने खाता आप खुलवा लिया, अगर आपका पहले खुला हुआ तो आपको तो आप मिल जाएगा, ठीक है, दस हजार रुपए तो उधार के तौर पर, ओवरड्राफ्ट इसको कहते हैं, ठीक है। साथियों अगर आपने नया खाता खुलवाते हो तो फिर आपको छह महीने के बाद, छह महीने के बाद उधार की जो सी वो है आपको भारत सरकार उधार के तौर पर दस हजार रुपए दे देगा, ठीक है। पेंशन बीमा प्रधानमंत्री jan dhan yojana के तहत ये पूरा पूरा फिर इन्होंने कहा है साथियों इसके अलावा इसके अलावा प्रति परिवार, मुख्यतः परिवार की स्त्री के लिए सिर्फ एक खाते में पांच हजार रुपए तक की ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी इसके अंदर उपलब्ध है। महिला के लिए अलग से जो है, अगर महिला है के नाम से तो पांच हजार का अलग से एक्स्ट्रा उनको दिया गया, ठीक है। साथियों इस तरह के कार्ड आपको जो है jan dhan yojana के तहत दिया भी जाता है, ठीक है। प्रधानमंत्री जन धन योजना का खाता कौन कौन खुलवा सकता है? भाई प्रधानमंत्री जन धन योजना का खाता भारत सरकार, भारत का नागरिक खुलवा सकता है। तीन लोग नहीं खुलवा सकते, सरकारी नौकर का ये खाता नहीं खुलता, बड़े बिजनेसमैन का नहीं खुलता, जो इनकम टैक्स देता है उसका नहीं खुलता, ठीक है। और चौथा अठारह साल से कम उम्र के वो उसका नहीं खुलता, ठीक है। बाकी पहले इसका खाता ऑनलाइन खुल रहा था, अब क्या क्या सरकार ने बदलाव कर दिया, प्रधानमंत्री जन धन योजना का खाता अब आपके अपने नजदीकी जो बैंक है आपका उसी में आपका खाता खुलेगा। नजदीकी बैंक में जाकर आप प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत खाता खुलवा सकते हो, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब का हाथ जोड़कर अपील करते हैं, डिस्क्रिप्शन व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दिया, आप सब जरूर जुड़े। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा, जय।